अक्षय नवमी, जिसे आंवला नवमी के नाम से भी जाना जाता है, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अक्षय नवमी का ये विशेष पर्व मनाया जाता है। जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल अखंड ज्ञान में। दोस्तों, आंवला नवमी के दिन आंवला पेड़ की पूजा आराधना की जाए तो सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस दिन माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु की भी कृपा आसानी से प्राप्त की जा सकती है। अपनी आज के इस वीडियो में आप सभी को आंवला नवमी की कथा सुनाने जा रही हूँ, तो आप सब भी इसे ध्यान से सुने। भक्ति भाव श्रद्धा विश्वास के साथ इस कथा को सुनने और सुनाने का भी अक्षय फल प्राप्त होता है। आंवला नवमी की कथा। एक राजा था, उसका प्रण था वह रोज सवा मन आंवला दान करके ही खाना खाता था। इससे उसका नाम आंवल्या राजा पड़ गया। एक दिन उसके बेटे बहू ने सोचा कि राजा इतने सारे आंवले रोजाना दान करते हैं, इस प्रकार तो सारा इस प्रकार तो एक दिन सारा खजाना ही खाली हो जाएगा। इसलिए बेटे बहू ने राजा से कहा कि उसे इस तरह दान करना बंद कर देना चाहिए। बेटे की बात सुनकर राजा को बहुत दुख हुआ और राजा रानी महल छोड़कर बियाबान जंगल में जाकर बैठ गए। राजा रानी आंवला दान नहीं कर पाए और प्रण के कारण कुछ खाया नहीं। जब भूखे प्यासे सात दिन हो गए तब भगवान ने सोचा कि यदि मैंने इसका प्रण नहीं रखा और इसका सत नहीं रखा तो इसका विश्वास चला जाएगा। इसलिए भगवान ने जंगल में ही महल, राज्य और बाग बगीचे सब बना दिए और ढेरों आंवला के पेड़ लगा दिए। सुबह राजा रानी उठे तो देखा कि जंगल में उनके राज्य से भी दुगना राज्य बसा हुआ है। राजा रानी से कहने लगे, रानी देख कहते हैं, सतमन छोड़े सूरमा, सत छोड़िया पत जाए, सत की छोड़ी लक्ष्मी, फेर मिलेगी आए। आओ नहा धोकर आंवला दान करें और भोजन करें। राजा रानी ने आंवला दान करके खाना खाया और खुशी खुशी जंगल में रहने लगे। उधर आंवला देवता का अपमान करके व माता पिता से बुरा व्यवहार करने के कारण बहू बेटे के बुरे दिन आ गए। राज्य दुश्मनों ने छीन लिया, दाने दाने को मोहताज हो गए और काम ढूंढते हुए अपने पिताजी के राज्य में आ पहुंचे। उनके हालात इतने बिगड़े हुए थे कि पिता ने उन्हें बिना पहचाने हुए काम पर रख लिया। बेटे बहू सोच भी नहीं सकते थे कि उनके माता पिता इतने बड़े राज्य के मालिक भी हो सकते हैं, सो उन्होंने भी अपने माता पिता को नहीं पहचाना। एक दिन बहू ने सास के बाल गूंथते समय उनकी पीठ पर मस्सा देखा। उसे यह सोचकर रोना आने लगा कि ऐसा मस्सा मेरी सास के भी था। हमने ये सोचकर आंवला दान करने से रोका था कि हमारा धन नष्ट हो जाएगा। आज वे लोग न जाने कहाँ होंगे। यह सोचकर बहू को रोना आने लगा और आंसू टपक टपक कर सास की पीठ पर गिरने लगे।
रानी ने तुरंत पलट कर देखा और पूछा कि तुम रो क्यों रही हो? उसने बतलाया, आपकी पीठ जैसा मस्सा मेरी सास की पीठ पर भी था। हमने उन्हें आंवला दान करने से मना कर दिया था, इसलिए वे घर छोड़कर कहीं चले गए। तब रानी ने उन्हें पहचान लिया, सारा हाल पूछा और अपना हाल बतलाया। अपने बेटे बहू को समझाया कि दान करने से धन कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। बेटे बहू भी अब सुख से राजा रानी के साथ रहने लगे। हे भगवान, जैसा राजा रानी का सत रखा वैसा सबका सत रखना। आपकी ये व्रत कथा कहने और सुनने वालों के सारे परिवार को सुखी रखना।